और श्रद्धेय स्वामी जी का प्रसिद्ध नुस्खा लगभग हम सब देशवासी जानते हैं, जिनको sciatica का प्रॉब्लम हो, चाहे अर्थराइटिस का हो, चाहे मस्कुलर प्रॉब्लम हो, हल्दी मेथी और सौंठ का पाउडर, हल्दी मेथी और सौंठ बराबर मात्रा में यदि आप पाउडर करके रख लेते हैं और एक एक चम्मच सुबह शाम लेते हैं तो sciatica का प्रॉब्लम हो, चाहे अर्थराइटिस का हो, चाहे मस्कुलर प्रॉब्लम हो, सभी चीज़ में मेथी अत्यंत गुणकारी है, बहुत ही लाभकारी है। उसके लिए आप मेथी का प्रयोग करके भरपूर लाभ पा सकते हैं। तो एक मेथी के बहुत अनेक गुण हैं। औषधि के रूप में आप निर्विवाद रूप से इस मेथी का सेवन कर सकते हैं। और जो आपके सर्दी जुकाम वगैरह है, मेथी को रात को भिगो करके उसको अंकुरित करके आप जैसे भोजन के साथ में भी थोड़ी मेथी नियमित रूप से ले सकते हैं। उसको लेने से जो आपके सर्दी जुकाम वगैरह है वो भी ख़त्म हो जाएगा। और मेथी का एक और प्रयोग है, मेथी को भून करके जब बिल्कुल लाल हो जाए उसको पाउडर करके आप दूध में थोड़ा सा डाल करके भी प्रतिदिन यदि आप ले लेते हैं तो उससे दूध हजम हो जाएगा, दूध डाइजेस्ट हो जाएगा। इससे आपकी जो पाचन प्रक्रिया है वो ठीक हो जाएगी और गैस नहीं बनेगा। और कॉफ़ी की जगह मेथी को भून करके यदि आप डालते हैं दूध के अंदर तो वह स्वाद भी आपको मिल जाएगा। आप इसका प्रयोग करके देखिए। मेथी को भून करके पाउडर करके आप डालिए दूध में, फिर पीजिए। तो जिनको दूध हजम नहीं होता है, दूध का पाचन नहीं होता है, उनको भी दूध पाचन होने लगेगा। यह बहुत ही लाभकारी प्रयोग है। और इसके अतिरिक्त जो है मेथी को जिनको सर में बहुत दर्द रहता हो, उन सर दर्द के रोगियों को भी आप मेथी को रात को भिगो करके प्रातःकाल मेथी आप प्रतिदिन सेवन करते हैं तो इससे माइग्रेन में भी पूरा लाभ होता है। जिनको कफ और वात रोग की वजह से सर में दर्द हो, उन रोगियों को भी इस तरह से मेथी का सेवन ज़रूर करना चाहिए।